मेरा एक सवाल हमारे एक जवान पर पपड़े गए है पाकिस्तान नहीं उनका वीडियो काफी इंटरनेट पर वायद है उसके बारे में आप क्या कहना चाहेगी क्योंकि पाकिस्तानी आप वीडियो में देखी तो उनसे काफी अच्छी तरीके से पेश आ रहे हैं तो उसके ब अगर आप यह बोलें कि पाकिस्तान के अंदर टर्रिस्ट है तो पूरा पाकिस्तान टर्रिस्ट नहीं है तो उस हिसाब से अगर ऐसे रखा जाए तो पाकिस्तान पूरा फराब नहीं है तो वहां भी बहुत अच्छे लोग हैं जो अच्छे तरीके से परताब करते हैं बु मेरा तो नहीं का क्योंकि मैं भूपी राशन पानी में हैं तो यहाँ बाना है वर आप तो दूपरी है? यहाँ थाओ शबंगा है सिर्वाण क्योंकि अगर मैं इस वक्त बैट कर करूंगी तो मुझे नव्जोस नवह सब्सक्राइब हो सकते है कलिंगे पास आजाए कि अर्शी को निकालो कॉंग्रेस पारी से तो आम सो सौरी आपको आपको क्या कहना चाहेंगे कि यह जॉइन कॉंग्रेस पार्टी तो अपस मैं यही कहूंगी कि मैं अच्छा काम करूंगी इवन इंडुस्ट्री और पॉलिटिक्स अच्छा क्या काम किया है इसके यह काम तो नहीं है ना बहुत सारे काम हैं इवन हम जब मेरी अगर घर की तरफ देखा जाए तो कांग्रेस के बहुत सारे ऐसे पॉलिटिशन है इन भोपाल जिन्होंने बड़ा अच्छे से उसको सडख हो या फिर घरेलू चीजे हो लोगों की help करना हो वहाँ पर बड़े गरीब लोग भी है तो उनकी help करना मैंने खुद अपनी आख से देखा तो उस वक्त ही मुझे लगता था कि कांग्रेस पार्ट किया है जरीःओ से अंधिन है क्योंकि मुसलिम लोग बीजएपी में भी है मुसलिम लोग मुसलिम में होक माँ अग्रेस में और इसा नहीं है की आंधिन मुसलिम लोगे आपकी थिंकर गे टोड़ी सी लोग लेवल की बास अंक्यू तैंक यू शिल्पा शैन्दे ने कॉंग्रिस जों इन किया तो भी के बाइघए जाएगा वेलकुम तकॉंग एई। ए जाएवी औरक्टॉ प्रिष्ट मुंबाइ था चाहता है नहीं को आप पार जोगत करो फिर दाली तु पजवागत करो अब्राइब में आपके सब्सक्राइब गें बॉलीवोड नहीं तब इस अखेंगा साथी जिए गेंड़ी हुआ। कि अपर वोड़ है पर दोपिस्टाने लूजय को पांग मुदाओंज पांग योजगोजय को अगी सुघते हैं नेलम जी कहा है? नेलम जी कहा है? तो आपसे जानना जाएंगे कि मतलब जो बॉइफूड इंडस्ट्री में पाकिस्तानी आर्टिस्ट को बैंग करने की पात कह रहे हैं? उससे कितने सहमती रखते हैं? तो मेरे हिसाब से उनको काम दें तो बेतर हैं? पाकिस्तान इंडस्ट्री वाले अपनी इंडस्ट्री में काम करें? वहाँ पर अपने जल्वे भिखे रहें? यहाँ पर लोग की कमी नहीं है तो प्लीज वहीं पर रहो वहीं पर काम करो बट हाँ, as a singer, जो आतिफ असलम है, जो अधनान सामी है, रहत्वा तेले खान साहब है तो वह अलगी लेवल पर, वह लेजेंड है तो उनको काम करना और पब्लिक इंडिया की पब्लिक भी उन्हें पसंद कर दिए तो थोड़ा पर पता ही है, क्या हज़े है पॉलिक जोइन करने की और, & कैसे जोइन करने हैं, अधनी अधनी मुझे पहले से, बहुत ही जादा, जरुर से जब में इंडुस्ट्री में नहीं थी, उससे पहले से शोग था कि मैं पॉलिक जोइं करूं और मुझे कॉंग्रेस में ही जाना हूँ और मुझे इतना अच्छा ओफर मिला अवसल जी की तरफ से तो थैंक यू सो मच कि उन्होंने मुझे ओफर दिया और एक बद दिया कि हाँ अब इस लेवल पर काम करेंगे तो आम हैपी कि हाँ, पॉलिटिक्स में अगर आया है तो अच्छे लेवल पर है जैसे कि आपने कहाँ आपको शुरू से कॉंग्रेस पार्टी ही जोईन करने थी तो कोई खास वज़ा कॉंग्रेस पार्टी जोईन करने की कुछ नहीं, बस किसी का क्लिक रहता है एक दम से के हाँ मुझे यही पार्टी पसंद है यही जैसे कोई हीरो पसंद होता है कोई अट्रेस होती ही है तो मुझे यह पार्टी हमेशा से पसंद है पॉलिटिक्स जोईन करने की क्या बज़ा थी? वजह यह थी कि मुझे आज से दस साल पहले किसी पंडित ने बोलता है कि मेरा पॉलिटिक्स में बड़ा सिक्का चलेगा तो मैंने का चलो ठीक है जोईन करते हैं उससे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज यह है कि आप अजिन आर्टिस्ट के अलावा आप इंडस्ट्री से अलावा क्या काम कर सकते हैं अब बॉलिटिक्स में हमें बहुत सारे उफ़र मिलते हैं पॉलिक के लिए जो हम लोगों के लिए करना चाहते हैं आप अलग level पर करें एक आपेस्स करना अलग छीज बेकिन एक पॉलिटिस्टिशन के साफ करना बहुत अग छीज है ओके तो आप पॉलिटिक्स जॉइं कर चुकें कहीं सब्सक्राइपách Irina और को सब्सक्राइब करते हैं को युथ कि उश्माइबी दसे करें नः नः, यृवास देंyle करें सब्सक्राइब पह्कों आफ Wr Om क्योंकि से की एव आनिकार। लेकिन पहुत कम लोग करते हैं हमें अगर यह responsibility मिली है काम करने की तो हम जरूर करेंगे और जैसे मैंने अवाम को entertainment के लेवल पर खुश किया है वैसी politics में भी खुश करेंगे पुल्वामा अटेक के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? हमारी जो अटेक हुआ था उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? पुल्वामा अटेक हो देखेंगे दोनों तरफ की जाने इंसान इंसान बराबर है तो मेरे हसाब से हेश्टेग नुवामा नहीं होना चाहिए और एक टेबल पर बेटकर भी बात्ची सुल्चा सकते हैं जरूरी नहीं है कि अटेक करें और ये सब लेकिन हाँ उन्होंने भी गलत किया तो उसका जो जवाब दी वो भी सईए कि अर्शी आपका यूरू पाकिस्तान के तापने थोड़ा बड़ कनेक्शन रहा है तो आपसे जानना जाहेंगे कि मतलब जो वोई-बूड इंडस्ट्री में पाकिस्तानी आर्टिस्ट को बैंग करने की पात कह रहे हैं उससे कितनी सहमती रहती है यार देखो इंडिया मे आर्टिस्ट की कमी तो नहीं है अब पाकिस्तान वाले अपनी इंडस्ट्री में काम करें तो बहतर है हमारे दर तो वैसी इतने बिचारे मुंबई के इतने स्ट्रोगलर घूमते हैं तो मेरे हिसाब से उनको काम दें तो बहतर है पाकिस्तान इंडस्ट्री वाले अपनी इं तो उनको काम करना और पब्लिक इंडिया की पब्लिक भी उन्हें पसंद कर दिये तो मेरे साब से उनके लिए बैन लगना तो उसमें हमारा भी थोड़ा बहुत लौस है क्योंकि हम इतनी अच्छी आवाज सुनने को नहीं मिलेगी आपने क्यों ही रिप्लाई क्या कि आप अशी खान को पादी में शामिल करना चाहिए देखिए पहले तो मैं इंट्रोड़क्शन दूँगा हमारे सेल का मेरा नाम अफजल खान है और मैं कॉंग्रिस के माइनौरिटी वेलफेर कमेटी सेल को हैड करता हूँ ऐसे मुमभी प्र हमारे दिमाग में तो मेरे दिमाग में पहला नम अर्शी जी का था और मैं बहुत दिन आक्शली बात करने कोशिश कर रहा था फिर मैं बाहर था फिर हमारी बात हुई चीजे फाइनलाइज हुई और हम लोग बहुत मतलब खुश है कि इन्होंने कॉंग्रेस परिवार में आने के लिए हम ही वरी और आज साथ में है, आज हमारे लिए बहुत खुशी गमोगा है कि अर्षी जी हमारे साथ कांगरेस में जुट रही है अर्षी आप के पास जब यह उपर रिक आया थे तो आपका पहना रेक्शन ही अगा था? मेरा रेक्शन ऐसा था कि मुझे तो जॉइन करना ही था तो मैंने सूच अच्छे है खुदी आगे है, बेस्ट है तो मैंने जर्ट से इनको हां कर दिया और मैं हमेशा से सोच ती कि मुझे जॉइन नहीं करना है एक लेवल पे अच्छे तरियाख से करना है तो वो चीज भी मिली तो होगा, I said yes, I will do, जरू करूँ को कि अवाम को किता तो श्यक्त पाइड़ी के पाद? वो तो अभी पदा चलेगा मेरा एक सवाल अटाक्सी रिलेजिट है हमारे जवान है जवान पे पपड़े गए है पाद?